अगर आपने न्यूज़ नहीं सुनी तो सुन लेंगे कि Air India की एक्सप्रेस फ्लाइट जो दुबई से केरला Kozhikode वहाँ पर आ, रही थी, जो कि 190 पैसेंजर को लेके आ रही थी, वो करीपुर एयरपोर्ट पर ओवरशूट हो गई रनवे से और क्रैश हो गई है और वहाँ पर 15 से ज़्यादा लोग including the pilot have died. It's a very tragic incident और बहुत ही बुरा हुआ है। वहाँ पर अराउंड साढ़े सात बज के दस मिनट पर ये इंसिडेंट हुआ है। इनिशियल रिपोर्ट के अनुसार पायलट इंक्लूडिंग पंद्रह लोगों की डेथ हो चुकी है और कई सारे लोग घायल हैं। इस इंसिडेंट्स पे आपको आज ये बात बतानी ज़रूरी है कि यहाँ पर ऐसे कोई सिचुएशन पे एयरक्राफ्ट एक्सीडेंट जिसमें के एक्सप्लोजन हो, इस पर्टिकुलर एक्सीडेंट में एयरक्राफ्ट दो हिस्सों में टूट गया है। जब वो टूट जाता है वहाँ पर कई सारे हैजार्डस हेल्थ हैजार्ड्स होते हैं जो वहाँ पर ना सिर्फ जो पैसेंजर है उनके लिए, जो रेस्क्यू कर रहे हैं उनके लिए, जो बाद में क्लीनिंग करेंगे उनके लिए और आसपास रहने वाले लोगों और एनवायरनमेंट के लिए भी सेफ्टी और हेल्थ हैजार्ड के कारण बनते हैं। इसी के बारे में आज ये वीडियो है। फिजिकल इंजरी की बात नहीं कर रहे हैं और तीन बेसिक प्रकार के हेल्थ हैजार्ड है इसके अंदर। Number one, fibre reinforced polymer composites होते हैं इस पर्टिकुलर एयरक्राफ्ट के अंदर और क्रैश फायर सिचुएशन में वो उसके शार्प स्प्लिंटर्स बन सकते हैं, शार्प स्प्लिंटर एक्सपोज हो सकते हैं, फिजिकल इंजरी हो सकती है, वो तो एक है ही। लेकिन जो सबसे बड़ा इंजरी है वो है फाइब्रस डस्ट। जी हाँ, फाइबर डस्ट बन के कार्बन फाइबर टॉक्सिसिटी होती है। फाइबर आपके लंग्स के अंदर चला जा सकता है, फाइबर हवा में हो सकता है, जैसे कोरोना हवा में कुछ देर के लिए रहता है अस्पतालों के अंदर, वैसे इस पर्टिकुलर क्रैश साइट में उस क्रैश साइट के आसपास फाइबर डस्ट के मामले में पूरे एरिया में होता है। वो fibrous dust is dispersed by the fire, जितनी फायर होती है उतना ज्यादा डस्ट और साथ में ब्लास्ट जितना बड़ा उतना बड़ा डस्ट, और साथ में वहाँ पर टॉक्सिक गैसेस होती हैं। तीन प्रकार के डैमेजेस होते हैं टॉक्सिक गैसेस जो इस तरह के फाइब्रस सब्सटेंसेस और अंदर जिस जिस चीज से प्लेन बना है उसके जलने की वजह से, बाकी जो इंजरी के वजह से जो हुआ वो अलग है, जो इंजरी से बच भी गए उनका और जो उन्हें बचाने जा रहे हैं उनका एक्सपोजर होगा कार्बन फाइबर, कार्बन फाइबर टॉक्सिसिटी और साथ में उसके टॉक्सिक गैसेस के से एक सामना करना पड़ेगा। इसके बारे में आज समझेंगे। देखिए प्रॉब्लम क्या है कि बहुत ज़्यादा मात्रा में आज के डेट में फाइबर कंपोजिट्स यूज़ हो रहे हैं एक एयरक्राफ्ट के प्राइमरी और सेकेंडरी स्ट्रक्चर में बनने के लिए। इसीलिए जब भी कोई क्रैश होता है तो ये फाइबर आपके जल के या टूट के, और जब भी वहाँ बर्निंग होगी, क्रैश होगा, बहुत बड़ा इंपैक्ट होगा, उससे ये फाइबर जो है उसमें आ जाता है, हवा में आ जाता है, छोटे छोटे फाइबर। तो जो रिस्पॉन्स पर्सनल है वो उस पर एक्सपोज हो जाएंगे। और अगर बाद में फायर, मान लीजिए एयरक्राफ्ट का जो फ्यूल है, रॉकेट फ्यूल है, जो वहां का फ्यूल, तो बहुत खतरनाक होगा। एयरक्राफ्ट का फ्यूल बहुत ज्यादा, उस, उससे जब बर्निंग होती है तो उससे और ज्यादा खतरनाक तरीके से ये आ, हवा में आता है। इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं पहले बहुत ही जल्दी। अब इसको क्या है, कई रिसर्चेस में समझा गया है, और मेन चीज जो समझने वाली है कि जो फाइबर रिलीज होता है बर्निंग कंपोजिट में, यहां पर आ, दो प्रकार के इसमें होते हैं, शॉर्ट और एडवर्स इफेक्ट, शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म एडवर्स इफेक्ट होते हैं। कई लोगों ने इवन इंक्लूडिंग रेस्क्यू वाले जो क्रू है, सफाई वाले रिकवरी पर्सनल है, उन्होंने अलग अलग डिग्री में हेल्थ की बीमारियां बाद में जाके बताई, हेल्थ इफेक्ट्स बताई हैं। किसी को सिर्फ छोटा सा eye rash, skin rash, eye लाल हो जाना, किसी को सिवियर रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम हुए हैं। ये रेस्पिरेटरी क्योंकि फाइबर अंदर चला जाता है। रिस्पॉन्स टीम जो इवन बहुत ज्यादा इक्विप्ड प्रोटेक्टिव कवरिंग क्लोथिंग पहन के भी चले जाएं, उनके भी there are needle sharp carbon fibres जो उनको सीधा सीधा स्किन में पेनिट्रेट करते हैं उस ब्लास्ट साइट में। इस प्रकार के वहां हवा में चीजें होती हैं। So there are reported these kind of acute damages and chronic nature में भी रेस्पिरेटरी इश्यूज आने लगते हैं। सांस के लंग के फोर्स्ड रेस्पिरेटरी वॉल्यूम कम, जो लोग ऐसे एरिया में एक्सपोज हुए हैं, फोर्स रेस्पिरेटरी वॉल्यूम मतलब लंग की कैपेसिटी कम हो जाना, रिड्यूस एक्सरसाइज कैपेसिटी और positive histamine challenge test. Histamine एक केमिकल है जो आपके बॉडी टिश्यू में होता है, ये एलर्जिक रिएक्शंस में प्रेजेंट होता है और रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम करता है। यहां पर ये जाके ब्रोंकस, आपके जो सांस की नलियां हैं, ये इसको कंस्ट्रिक्ट कर देता है। तो पॉजिटिव हिस्टामिन चैलेंज टेस्ट मतलब एक तरीके से अस्थमा जैसा उनको आगे चल के हो सकता है कि हो जाए कि थोड़ी सी एलर्जी हो और ब्रोंकोस्पाज्म हो जाए, सांस फूलने लग जाए because of all these three major health hazard. तो health risk associated with fibre reinforced polymer composite, इसमें fibre dust, airborne particles because of burning and जो कंबशन होता है, जितना ज्यादा बर्निंग उतना ज्यादा कंबशन, याद रखिए। और जितना आ, इसमें दो चीजें होती है, जो कॉन्सेंट्रेशन होता है रेस्पिरेटरी एयरबोर्न माइक्रोफाइबर, ये फायर और एक्सप्लोजन, अगर फायर नहीं है, एक्सप्लोजन नहीं है, सिर्फ थोड़ा सा टक्कर हुए तब नहीं होगा, फायर एक्सप्लोजन से और ज्यादा बढ़ जाएगा। अब इसमें फाइबर के डायमेंशन भी होते हैं, फाइबर का डायमेंशन और टोटल Uh, कितना डीप गया उस पर भी डिपेंड करेगा। लंग के अंदर, जी हाँ, बहुत लंग के अंदर एल्वियोलाई तक भी जा सकता है, अंदर ही अंदर। फाइबर डायमीटर जो लेस देन थ्री माइक्रोमीटर है लेंथ, या शॉर्टर और शॉर्टर देन 80 माइक्रोमीटर, वो रेस्पिरेबल होते हैं, रेस्पिरेटर रेस्पिरेबल होता है, जो डायमीटर में तीन माइक्रोमीटर और लेंथ में 80 माइक्रोमीटर से कम है, वो सांस की नलियों में डीप लंग तक, एल्वियोलाई तक जा सकते हैं। अब इसमें वो एल्वियोलाई का के अंदर ना कुछ आ, सफाई के भी सिस्टम होते हैं, तो कुछ फाइबर्स तो जो पंद्रह माइक्रोमीटर से छोटे हैं वो तो क्लीन हो जाएंगे, लेकिन जो उससे बड़े होते हैं वो वहां रह जाएंगे और पैथोलॉजिकल इफेक्ट करेंगे। एनिमल स्टडीज की गई थी फिर इस पर्टिकुलर चीज में कि ये फाइबर अगर एल्वियोलाई में जाते हैं तो क्या पैथोलॉजिकल इफेक्ट करते हैं, कितने करते हैं। एविडेंस बताता है कि ये सिलिका और एस्बेस्टोसिस जैसे इफेक्ट करते हैं रेस्पिरेटरी कार्बन टॉक्सिसिटी। और एक ये जितने ज्यादा थर्मल, जितने ज्यादा टेम्परेचर, वहां पे जब टेम्परेचर ब्लास्ट होता है मोर देन 1000 डिग्री सेंटीग्रेड से ज्यादा का हो जाता है, और उसके वजह से जितना ज्यादा टेम्परेचर उतना ज्यादा डैमेज करेंगे। तो आपके लंग की कैपेसिटी, आपके लंग के अंदर जो उसकी वॉल्यूम है, जो उसका जो उसका एलर्जी टेंडेंसी है, वो सब खराब करेंगे। So that is the thing. The जितना स्मॉल उतना अंदर, जितना बड़ा उतना प्रॉब्लम। ये पहला सबसे बड़ा है फाइबर, कार्बन फाइबर टॉक्सिसिटी। इसके साथ there are toxic chemicals produced in the combustion. Toxic chemical because of organic resin है जो वहां पर जल रहा है, जलता है, ब्लास्ट होता है, तो वो इवन ये रेस्पिरेटरी जो फाइबर है उसके ऊपर चिपक के अंदर जा सकता है, उस फाइबर पार्टिकल्स के ऊपर डिपॉजिट होकर अंदर जाके वो टॉक्सिसिटी कर सकता है। केमिकल फाइबर के ऊपर लग के फाइबर और केमिकल अंदर गया, फाइबर चाहे आपकी बॉडी निकाले, केमिकल का इफेक्ट वहां हो गया। तो केमिकल का इफेक्ट बहुत सारे अलग अलग प्रकार के डिपेंडिंग अपॉन उस पर्टिकुलर एयरक्राफ्ट में क्या क्या यूज है, क्या क्या लगा हुआ, उस क्या जला, उसके ऊपर डिपेंड करेगा। अलग अलग प्रकार के स्पेक्ट्रम ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड्स बनते हैं, PAH, nitrogen, nitrogenous aro aromatics, phenolic compounds etcetera etcetera. ज्यादातर जो ऑलरेडी नोन है म्यूटेजेंस आपके बॉडी में, म्यूटेशंस और कार्सिनोजेंस कैंसर प्रोड्यूस करने के लिए आपके बॉडी में एनिमल स्टडीज में जो प्रूवन है। हाउएवर अभी फिलहाल इस चीज के ऊपर बहुत ज्यादा स्टडी नहीं हुई है कि एक एयरफा एयरक्राफ्ट के अंदर से जब ये ऐसा कुछ ब्लास्ट होगा तो वो कितना रिस्क है परसेंटेज वाइज, या कितना रिस्क है आपको इस पर्टिकुलर टाइप के टॉक्सिसिटी का। हाउएवर तीसरे प्रकार का एक और एस्पेक्ट इसमें आता है जो आता है एयरक्राफ्ट एक्सीडेंट में शॉर्ट सर्किट का। Short circuit electrical and electronic system का होता है उस इलाके में। उस इलाके में क्यों हो सकता है, जितना बड़ा ब्लास्ट होगा उतना बड़ा इशू होगा, क्योंकि क्या है, ये जो कार्बन फाइबर होते हैं, ये कार्बन फाइबर जो हवा में आते हैं कई बार ये ब्लास्ट से दूर दूर तक जा सकते हैं, और ये जो कार्बन फाइबर होते हैं कंडक्टिव होते हैं, इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर सकते हैं, तो ये चीजों को शॉर्ट सर्किट कर सकते हैं। वहां पर आसपास के, चाहे आप उसमें ट्रांसफार्मर कह लो, डिस्ट्रीब्यूशन लाइंस कह लो, रेडार कह लो, इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट्स कह लो, ये सब जो है आपके उस समय खराब हो सकते हैं। इस प्रकार की सिचुएशन आ सकती है। ना सिर्फ पैसेंजर्स, रेस्क्यू लोग, सफाई वाले लोग, इन्वेस्टिगेशन वाले लोग, मेडिकल पर्सनल जो वहां है, उन सबको इस चीज का खतरा है। तो इस चीज़ की जानकारी उन लोगों को होनी चाहिए कि वो अगर वहाँ जा रहे हैं तो वो प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट्स पहन के जाए, रेस्पिरेटर्स पहन के जाएं। मास्क से, सिंपल मास्क से काम नहीं चलेगा, कपड़े से काम नहीं चलेगा, बहुत छोटे हैं, स्किन के अंदर भी घुस रहे हैं तो वो उसमें भी घुस जाएंगे। एक रेस्पिरेटर आपको चाहिए, उससे तक, उससे आपका लंग का प्रोटेक्शन हो पाएगा और किसी चीज़ से नहीं। सो गैस मास्क या रेस्पिरेटर्स आपको चाहिए होंगे उस कंडीशन में। So I hope this information is helpful. Please share this video. जो लोग वहाँ पे हैं, जो लोग वहाँ जाने वाले हैं, जो लोग ऐसे किसी एरिया, ऐसे किसी सिचुएशन में आगे चल के फंसते हैं, उनको ये नॉलेज होनी चाहिए। This is just an effort, please do share. Thank you so much. Stay connected, stay healthy.